हेलो फैंस वेलकम टो अवर यूट्यूब चैनल वास्तूग्यान आप सबका हमारे चैनल वास्तूग्यान पर हादिक स्वागत है दोस्तो आज हम आपको बताएंगे कि इस दन तेरस पर कौन सी पांच चीजे खरीदने से गर में आएगी लक्षमी दोस्तो इस साल की शुरुवात शुकरवार के दिन हुई है और निया समन्त भी शुकरवार से अरहम हुआ है इसलिए इस साल राजाग्रे शुकर है शुकरवार का दिन देवी लक्षमी का माना गया है इसलिए शुकरवार के दिन दन और बैवव की इच्छा से बहुत से लोग शुकरवार के दिन बैवव लक्षमी का बर्त और पूजन करते हैं सो बाग्ये से इस वर शुकरवार के दिन दन तेरस भी है इसलिए इस साल दन तेरस बड़ा ही शूप सेयोग लेकर आया है ऐसे में दन बैवव की इच्छा रखने वालों को शुकरवार दन तेरस के दिन इन पांच चीजों की खरीदारी जरूर करनी चाहिए तो चलिए जानते हैं कि वो पांच चीजे क्या है हीरे को जोति शास्तर में शुकर का रतन कहा गया है इस दन तेरस पर हीरे की खरीदारी आपके लिए सोबागेशाली रहेगी इससे आपका दन और यश बढ़ेगा महलाओं के लिए खास तोर पर खरीदारी शुब रहेगी नमबर दो चांदी चांदी का सिक्का या बरतन भी आपके लिए शुब रहेगा लक्ष्मी पूजन के लिए चांदी का बरतन ख्रीदे और इसमें देवी लक्ष्मी की पूजा करें चांदी के लक्ष्मी गनेश भी ख्रीदे जा सकते हैं पूजन के बाद इन्हें अपनी तिजोरी में रखें और नीमित दूप दीप दिखाएं दन में बृद्धी होगी नमबर तीम दनिये के बीज दन तेरस के दिन दनिये के बीज ख्रीदें यह दन का परतीक माना गया है लक्ष्मी पूजन के समय देवी को दनिया अर्पित करने के बाद अपने बगीचे में कुछ बीज बो दें और कुछ को कोड़ी और गोमती चकर के साथ तिजोरी में रखे इससे आपके गर में लक्ष्मी की किरपा बनी रहेगी नमबर चार लाल वस्तर और शिंगार समगरी इस दन तेरस पर पतनी के लिए लाल वस्तर और शिंगार समगरी खरीद कर उन्हें उपार देना शुब होगा अविवाहित व्यक्ति किसी अन्ने सुहागन इस्त्री को उपार दे सकते हैं इससे लक्षमी की किरपा उन पर बनी रहेगी तीजोरी और स्टील के बरतन खरीदना चाते हैं तो यह भी खरीदे जा सकते हैं लेकिन राहू की वस्तू होने के कारण अलुमीनियम और शीशे की वस्तू की खरीदारी दन तेरस के दिन नहीं करें तो यह ज़्यादा अच्छा रहेगा नमबर पांच दिपावली पूजन के लिए लक्षमी गनेश की मूर्ती दंतेरस के दिन ही खरीद ले नमबर छे अगर आप वाहन खरीदना चाते हैं तो इस साल दंतेरस का दिन इसके लिए बहुत ही शुब है लाल और सिल्वर रंग का वाहन खरीदना आपके लिए बहुत ही शुब रहेगा नमबर साथ जो लोग मकान या जमीन खरीदना चाते हैं उनके लिए शनिवार छोटी दिपावली का दिन विशेश शुब रहेगा इससे आपके गर में लक्षमी बनी रहेगी तो दोस्तो ये था हमारा आज का टोपिक जिसमें हमने आपको बताया कि इस दन तेरस के दिन पर आपको कौन सी चीज़े खरीदनी चाहिए जिससे कि आप पर देवी लक्षमी की किरपाथ बनी रहेगी अगर आपको यह वीडियो फाइदे मन लगे तो आप इस जानकारी को अपने दोस्तों से जूर शेयर करें हमारे चैनल वास्तू ग्यान को सबस्काइब करना मत बूले हम आपको फिर मिलेंगे एको नई वीडियो के साथ थैंक्स फो वाचिंग